हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है KJ TECH HINDI पे। आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले कि rrb je 2019 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे rrb je 2019 में जो सर्वे किया है उसके अकॉर्डिंग हम आपको मार्क्स बताने वाले हैं कि कौन सा शिफ्ट Hard था, कौन सा शिफ्ट मॉडरेट था, कौन सा शिफ्ट ईजी था। ठीक है, हम बता दें कि यहाँ पे Normalization में 10 प्लस मार्क्स increase हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर आपको इस चीज़ का पता नहीं है कि रेलवे के अंदर Normalization का फैक्टर बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि अगर हम बात करें तो यहाँ पे जिनके थर्टी प्लस मार्क्स भी आते हैं तो उनका भी, अ, P C B T 1 clear हो सकता है। ठीक है, rrb je की बात कर रहा हूँ, तो मैंने वीडियो भी अपलोड किया था, उसमें बताया था कि 35 से 40 मार्क्स जिनके आ रहे हैं उनका क्लियर हो सकता है। वो बेसिकली रीजन क्या होता है कि Normalization फैक्टर होता है। ठीक है, हम बता दें कि अगर आपको ये पता नहीं कि यहाँ पे इतने मार्क्स increase हो सकते हैं तो आप एक काम कीजिए, 2017, 2018 और 2019 में जितने भी एग्जाम्स लगे और जिनके रिजल्ट आए हैं उनका आप डेटा उठा के देख लीजिए। हाईएस्ट मार्क्स increase हुए, 25 प्लस मार्क्स increase हुए, आपको पता होगा इस चीज़ में। और ये शायद ग्रुप डी के अंदर हुए थे, आरआरबी ग्रुप डी के अंदर 20 प्लस मार्क्स increase हुए थे, 25 प्लस मार्क्स increase हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने क्या होता है, जिस सौ, सौ नंबर का पेपर था तो उसको भी क्रॉस कर चुके थे मार्क्स, आपको नहीं पता होगा तो आप जाके देख सकते हैं। और जबकि रेलवे ने नोटिफिकेशन किया था कि नोटिफिकेशन जारी भी किया था कि 25 मार्क्स तक, मतलब 25 मार्क्स तक increase हो सकते हैं Normalization के अंदर, तो नो, 25 मार्क्स आप समझ सकते हो कितना होता है। और हम जहाँ पे बात करें आरपीएफ कांस्टेबल की, तो वहाँ पे भी 15 प्लस मार्क्स increase हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब कम से कम आपके मार्क्स 100% बोल रहा हूँ कि कोई शिफ्ट तो ऐसा होगा जिसमें Hard पेपर आए हैं बहुत, हाँ मैं बताऊंगा अभी कौन से शिफ्ट Hard आए हैं, तो उसके अंदर स्टूडेंट्स के 10 प्लस मार्क्स तो ईजिली increase होंगे, चाहे वो कितने भी स्टूडेंट हो। और आपको बता दें अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर ले। आपको इसकी अपडेट देता हूँ कि कौन सा शिफ्ट Hard था, कौन सा शिफ्ट ईजी था, क्या आपका भी एग्जाम इसी शिफ्ट में था तो आपको क्या बेनिफिट मिलेगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले KJ TECH HINDI को। अब बता दें आपको अपडेट फटाफट। तो यहाँ पे बात करूँ यहाँ पे टफ शिफ्ट की, जिसका Hard शिफ्ट आया था, Hard लेवल जो आया था जिस पेपर का, तो उस उनकी बात कर लेता हूँ। यहाँ पे कौन कौन सी शिफ्ट थी, तो यहाँ पे अगर हम बात करें उनके मार्क्स कितने increase हो सकते हैं, उनके 5 टू 10 मार्क्स तो ईजिली increase होंगे। हाँ 100% चाहे कितना ही आपने नेगेटिव कर दिया हो, पाँच से दस प्लस, पाँच से दस, फाइव प्लस मार्क्स तो increase होंगे होंगे, ये, अ, 100% है। तो वहाँ पे अगर हम पहले शिफ्ट की बात करें तो Hard शिफ्ट के अंदर जो शिफ्ट आता है वो है ट्वेंटी थर्ड को, मतलब 23 तारीख को यहाँ पे जो थर्ड शिफ्ट था वो थर्ड शिफ्ट Hard लेवल का था। ठीक है, ट्वेंटी थर्ड को, ठीक है, 23 तारीख को थर्ड शिफ्ट Hard शिफ्ट का था। और इसके साथ ही बात करें 24 को, ट्वेंटी, अगला, अगला है 24 को थर्ड शिफ्ट, वो भी Hard लेवल का था। और यहाँ पे अगली बात करें तो यहाँ पे 29 को, 29, अ, मई, सो ठीक है, मई की बात करूँ, यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड मई की बात कर रहा था और यहाँ पे 24 मई की बात कर रहा था। और यहाँ पे 29 मई की बात करूँ, 29 मई को सेकंड शिफ्ट क्या था वो सबसे Hard था। ठीक है, ये भी Hard लेवल का था। ये 3 शिफ्ट मैंने बताए। और अब बताऊँ अगले शिफ्ट की बात करूँ तो यहाँ पे 30, मतलब 30 मई को यहाँ पे जो आप, आपका फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड यहाँ पे जो शिफ्ट थे वो थे moderate to, moderate to tough level, मतलब उनसे थोड़ा कम लेवल का था। ठीक है, मतलब उनसे कम, अ, थोड़ा इजी लेवल का था, जो Hard से थोड़ा इजी लेवल था, जो मॉडरेट टू टफ के अंदर आता है, मॉडरेट टू Hard के अंदर आता है वो था। और अगले बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी, सॉरी, थर्टी वन मई की बात कर लेता हूँ। तो 31 मई के अंदर क्या हुआ था कि फर्स्ट शिफ्ट के अंदर, फर्स्ट शिफ्ट में मॉडरेट टू Hard पेपर था ये भी, उसके अंदर क्या हो सकता है, इनमें यहाँ पे 3 से 4 मार्क्स तो increase होंगे होंगे। ठीक है, 3 से 4 मार्क्स तो increase होंगे, जिनका मॉडरेट टू Hard होता है उनका 3 से 4 मार्क्स increase हो जाएंगे। अगर हम बात करें अगले शिफ्ट की तो यहाँ पे 31, 31 मई को सेकंड पेपर, ठीक है, जिनका 31 मई को सेकंड shift के अंदर पेपर था वो हार्ड लेवल का था, ठीक है, वो हार्ड लेवल का था। और यहाँ पे बात करूँ साथ में 20 इसी की बात कर लेता हूँ, ठीक है, और इसमें सेकंड shift और थर्ड shift भी Hard था। तो इकतीस तारीख को, इकतीस मई को, ठीक है, यहाँ पे वो भी shift Hard था, थर्ड shift था ना, वो भी shift Hard था, ठीक है। अब बात करें यहाँ पे एक shift और है जो हार्ड लेवल का था, 27 जून को जो एग्जाम हुए थे, ठीक है, मतलब 27 जून को जिनके एग्जाम हुए थे वो भी हार्ड लेवल का पेपर था। और हम इसी के साथ बात करते हैं अगले मॉडरेट लेवल के पेपरों की। मॉडरेट लेवल के पेपर कौन कौन से थे? मॉडरेट की बात करें तो यहाँ पे, यहाँ पे 22 तारीख को, 22 तारीख के सभी ऑल shift, ठीक है, ऑल shift जितने भी थे और सारे मॉडरेट लेवल, मॉडरेट लेवल के थे। और 25 की बात करूँ, 25 मई की बात कर लेता हूँ, 25 मई को सेकंड shift और थर्ड shift ये मॉडरेट लेवल के थे। और यहाँ पे 26 की बात कर लेता हूँ, 26 मई की बात कर लेता हूँ, 26 में जो थर्ड shift था वो मॉडरेट लेवल का था। और मॉडरेट लेवल में क्या होंगे, 2 से 4 Marks तक increase हो सकते हैं, ठीक है, जितने भी मॉडरेट लेवल बता रहा हूँ उनमें 2 से Marks तक, 4 Marks तक increase हो सकते हैं। और हम बात करें 27 shift, ठीक है, 27 मई की बात कर लेता हूँ। 27 मई में क्या हुआ था कि ऑल shift जितने भी shift थे वो सारे मॉडरेट लेवल के थे, ठीक है, तीनों shift यहाँ पे मॉडरेट लेवल के थे। और हम अगली बात करें तो 28 मई की बात कर लेता हूँ। 28 मई को क्या हुआ था, 28 मई में, 28 मई में भी क्या हुआ कि ऑल shift, सारे shift यहाँ पे मॉडरेट लेवल के थे। और 29 मई को बात कर लेता हूँ तो फर्स्ट shift था वो मॉडरेट लेवल का था, ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट shift था वो मॉडरेट लेवल का था। और 30 मई को, 30 मई में जो हुआ था, 30 मई की बात करूँ तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड दोनों shift क्या थे यहाँ पे मॉडरेट लेवल के थे। तो ठीक है, मैंने आपको बता दिया कि हार्ड जिनका shift था, हार्ड shift जिनका था उनके 5 टू 10 Marks तक increase होंगे, ठीक है, 5 टू 10 Marks तक यहाँ पे increase होंगे। और जिनका हार्ड टू मॉडरेट था उनके 5 Marks मतलब 4 से 5 Marks तो होंगे होंगे। और जिनका मॉडरेट लेवल का था उनके 2 से 4 Marks या 2 से 5 Marks तक increase हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, 2 से 5 Marks increase हो सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें और शेयर करें। जिनका ईजी shift था तो उनके Marks वहीं भी रह सकते हैं, जितने थे उतने भी रह सकते हैं और उससे कम भी जा सकते हैं, डिक्रीज भी हो सकते हैं, ठीक है, increase होंगे तो डिक्रीज भी हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं Normalization में। तो वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें और शेयर करें और सभी को इस चीज़ की इन्फॉर्म करें कि हमें Normalization फैक्टर कितना होता है, क्योंकि rrb je में किसी स्टूडेंट बहुत कम, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पता नहीं है। तो सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और बने हमारे वीडियो के साथ। Thank you, thank you so much, धन्यवाद।